नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं arvind Kushwaha आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज जिस प्लांट्स के बारे में बताने जा रहा हूं इसे घाघल कहते हैं। देखिए कितना खूबसूरत एवं बड़ा है, यह देखने में बहुत सारे पक के अब तैयार हो गया है। अब इसे हम लोग खा सकते हैं। यह देखने में बेहद ही खूबसूरत होता है। का प्लांट्स है, ये कितना बड़ा प्लांट्स है, इसके बारे में क्या टिप्स बताऊंगा, इसके क्या क्या यूज करके हमने अच्छी तरह से ग्रोथ करके इतने सारे फ्रूट इस प्लांट्स में तैयार किया। मैं इसके बारे में आपको क्या टिप्स बताऊंगा कि कैसे इस प्लांट्स को हमने ग्रो करके इतने बड़े से फॉर्म में तैयार किया। मैं इसका बारे में आपको क्या टिप्स बताऊंगा।
इसे चकोतरा के नाम से भी जाना जाता है, जो कच्चा में हरा रहता है और पकने के बाद पीला हो जाता है और इसके अंदर के फल के गुद्दे लाल कलर के होते हैं, जो कि बेहद ही स्वादिष्ट होते हैं और हमारे health benefit के लिए बहुत ही कारगर काम करते हैं।
स्वाद में खट्टा मीठा लगता है। यह नींबू प्रजाति का फल है जो कि बहुत बड़े आकार का होता है। एक फल तीन से चार किलो के आकार का होता है।
इस
इस फल का सेवन करने से बहुत सारे हमारे शरीर में health benefit भी काम आते हैं। यह फल खासकर बिहार झारखंड में बहुत ज़्यादा संख्या में उपजाया जाता है। उसका मुख्य कारण यह है कि यह छठ पर्व में इस फल का विशेष महत्व होता है। इसमें fibre, calcium, potassium, vitamin A, B, C प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे शरीर के चर्बी को कम करता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है एवं बहुत सारे इस फल के health benefit है। मैं आज आपको इस वीडियो में फुल केयर टिप्स बताऊंगा इस फल के बारे में। देखिए इस छोटे से प्लांट्स में कितने सारे फल लगे हुए हैं जो कि आपको साफ नज़र आ रहा है। अगर मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी जरूर दबाइए, जिससे सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और आप उस प्लांट्स के आसानी से जान पाएंगे। हमने रूबी रेड प्रजाति के घाघल एवं चकोतरा प्लांट्स को लगाया है। फरवरी से मार्च के महीने में फूल आने लगते हैं। जब आपके फूल आने लगे तो आप इस प्लांट्स में वाटरिंग नहीं करें, क्योंकि वाटरिंग ज़्यादा होने से फूल गिर जाएंगे, इसलिए आप इस, उस मौसम में फूल बहुत कम डालें। उसके बाद देखिए जब यह प्लांट्स आपका मई महीने में होता है, इसमें फल का आकार बड़ा हो जाता है और साइज बड़ा होने लगता है, तो उस समय आप इसे फल नहीं गिरने के लिए आप प्लांट्स में सोनाटा का 200 ग्राम लीजिए और इसका स्प्रे करिए, जिससे फल नहीं गिरेंगे, फल का आकार बड़ा हो जाएगा। इस फल को तैयार होने में छः महीने लगता है, जो छः महीने के बाद यह पक कर पीला कलर का हो जाता है और इसमें स्वाद से भरपूर होता है। मेरे पास इसके दो प्लांट्स हैं। दोनों प्लांट्स में आपको छोटे से प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फल लगे हुए हैं, जो कि साफ आपको दिखाई दे रहा है। देखिए दोस्तों, इसमें कुछ कीड़े लग जाते हैं, लाल रंग के मकड़ी, उसको आप हटाने के लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे करिए या हींग में सरफ का मिश्रण करके एक लीटर पानी में घोल बनाकर इसका स्प्रे करिए। अच्छे से प्लांट्स में सारे कीट फतंगे जो लगे हैं सब हट जाएँगे। ये दोस्तों हमने हींग ली है। हींग एक चम्मच आप एक लीटर पानी में घोल लीजिए और घर में यूज करने वाला सरफ है उसका भी आप एक चम्मच डालकर घोल को अच्छी तरह से मिला लीजिए और 50 ग्राम नीम ऑयल या नीम का घोल का पेस्ट अगर आप घर में तैयार करते हैं तो इन तीनों को मिक्स करके आप प्लांट्स में जहाँ जहाँ कीड़े लगे हैं सबका स्प्रे कर दीजिए, सभी प्लांट्स में कीड़े अच्छी तरह से मर जाएँगे। देखिए इस घाघल में कितने सफ़ेद मिलीबग एवं लाल मकड़ी लगी हुई है, उसको हटाने के लिए हमने इसे समय समय पर स्प्रे करता हूँ, तब जाके मेरे प्लांट्स में अच्छे से हटते हैं और प्लांट्स देखिए कितने सुंदर एवं बड़े बड़े आकार के फल हो गए हैं। इसे आप दोमट मिट्टी में लगाइए और जहाँ भी लगाइए उसको सनलाइट प्रॉपर छः से सात घंटा इस प्लांट्स को मिलनी चाहिए। फूल आने के बाद इस प्लांट्स में आपको पानी नहीं डालना, पानी अगर ज़्यादा डालिएगा तो फूल गिरना चालू हो जाएँगे। दोस्तों इसके बाद आप जब फूल का आकार थोड़ा बड़ा हो जाए तो गाय का गोबर का 10 किलो ले लीजिए। इसमें प्रचुर मात्रा में कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे पौधे को ग्रोथ बढ़ाते हैं, कलियाँ लाने में मदद करते हैं, फल का आकार बड़ा करते हैं एवं फल का गिरने नहीं देते। इसलिए आप गाय का गोबर से बना खाद का आप 10 से 15 किलो ले लीजिए। पुराना गाय का गोबर का खाद अगर आपको मिल जाए तो वो प्लांट्स का ग्रोथ को अच्छे तरह से करता, कलियाँ को ज़्यादा लाता है, फल का आकार को बढ़ाता है। इसलिए गाय का गोबर का अगर आपको पुराना खाद मिले तो उसका आप ले लीजिए। देखिए दोस्तों उसके बाद हमने इसमें वर्मी कंपोस्ट खाद लिया है, तीन से चार किलो आपको इस वर्मी कंपोस्ट खाद लेना है जो कि केचुए के खाद से बना होता है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व, मिनरल तत्व पाए जाते हैं जो हमारे पौधे को ग्रोथ को बढ़ाता है, साथ ही साथ कलियाँ लाने में मदद करता है। उसके बाद हमने यह देखिए N P K twenty twenty का एक किलो लिया है, इसे भी हम प्लांट्स में डालते हैं। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो पौधे को ग्रोथ को बढ़ाता है, फल का आकार को बढ़ाता है। इन तीनों खाद को आप मिक्स करके महीने में एक बार प्लांट्स में दीजिए। उसके बाद आपके प्लांट्स में बहुत अच्छे से ग्रोथ होंगे, फल का आकार होगा बड़ा और फल अब पकने लगा है। देखिए अक्टूबर के शुरू मंथ का आपको मैं दिखा रहा हूँ कि यह फल अब मेरा तैयार होके पकने लगा है, जो कि सैकड़ों की संख्या में इस छोटे से प्लांट्स में दिख रहे हैं। देखिए फल का आकार भी बड़ा हो गया और फल अब पीला होने लगा है इस अक्टूबर के महीना का, यह मैं आपको दिखा रहा हूँ। नवंबर आने तक इस प्लांट्स का फल तोड़कर खाने लायक हो जाता है। देखिए नवंबर के महीने में फल पूरी तरह पक के पीला हो गया है, जो कि इतने बड़े आकार के एवं प्लांट्स में गुच्छे गुच्छे एवं सैकड़ों की संख्या में इस छोटे से प्लांट्स में आपको नज़र आ रहे हैं।
इस पौधे को
आप अगर लगाना चाहते हैं तो सबसे अच्छा मौसम जुलाई से लेकर अगस्त का बीच में होता है। इस सीज़न में आप नर्सरी से घाघल के पौधे को लाइए और आसानी से लगाइए, प्लांट्स अच्छे से ग्रोथ होंगे और आपके दो साल के बाद इसमें फल में फूल आना चालू हो जाएँगे। इस पेड़ में उसका फल आना भी चालू हो जाएगा। मेरे पास रूबी रेड के दो प्लांट्स हैं, जिसमें प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में हर एक साल फल आते हैं और यह फल देखिए कितना खूबसूरत पक के नवंबर के महीने में तैयार हो गया है। और इस फल को हम पूजा करते हैं, छठ के माँ के चरणों में अर्पित करते हैं और इसे इस फल का विशेष महत्व छठ पूजा में है। जब फल का आकार थोड़ा बड़ा हो जाए तो इसमें आप इन सभी खाद का मिश्रण करके डालिए और पानी सिंचाई करिए, क्योंकि सिंचाई करने से फल का आकार बढ़ता है और फल में गुद्दा आता है और अच्छे से फल पकने में मदद करता है। देखिए दोस्तों, अब मेरा नवंबर के महीने में फल अच्छी तरह से पक के तैयार हो गया। आप इसे आप खा सकते हैं या बेहद ही स्वादिष्ट होता है। स्वाद में पकने के बाद खट्टा मीठा लगता है।
इस पौधे का केयर
केयर करना बेहद ही आसान है। इसे जब फूल आए मार्च के महीने में, उसके बाद आप इसमें सोनाटा का 100 ग्राम का स्प्रे कर दीजिए, आपके फूल नहीं गिरेंगे, फल बढ़ेंगे। उसके बाद जब फूल फल का आकार थोड़ा मई के महीने में बड़ा हो जाए तो उसे महीने में दो बार आप इस प्लांट्स को अच्छी तरह से पानी का सिंचाई कर दीजिए। पानी की सिंचाई करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि फूल का फल का आकार बड़ा होगा और या ग्रोथ भी अच्छी तरह से प्लांट्स करेगा।
फल को
पकने में छः महीना लगता है। या नवंबर के महीने में देखिए अब फल पक के अब तैयार हो गया है। इसे आप तोड़कर आसानी से आप खा सकते हैं। इसकी चमड़ी बहुत ही मोटी होती है, जिसे चाकू की सहायता से आप काट कर अच्छी तरह से छील लीजिए।
इसकी चमड़ी बहुत ही मोटी होती है, जिसे आप चाकू की सहायता से काट कर अच्छी तरह से छील लीजिए। और इसके अंदर बहुत सारे गुद्दे होते हैं जो कि विटामिन से भरपूर होते हैं। देखिए कितने सुंदर फल यह पक के तैयार हो गए हैं और इसके लाल लाल फल आपको दिखाई दे रहे हैं। पकने के बाद इसके स्वाद बहुत ही खट्टा मीठा एवं लगते हैं और औषधीय गुण से भरपूर होता है। हेल्थ बेनिफिट के लिए बहुत ही कारगर काम आता है यह फल।
फल अक्टूबर से नवंबर महीना में अच्छी तरह से पक जाता है। उसके बाद आप इसे तोड़कर खा सकते हैं। देखिए यह फल कितने अच्छे से लाल कलर में पके हुए आपको साफ नजर आ रहे हैं। यह फल छठ पर्व महापर्व में जरूर चढ़ता है। इसकी खासियत यही है कि यह विटामिन सी से भरपूर होता है। रोग प्रतिरोधक की क्षमता इस फल में ज़्यादा होता है, इसलिए इस फल का उपयोग हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो दोस्तों, मेरे बताए हुए केयर टिप्स को अपनाइए और अपने
घाघल एवं
को तारा के प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फल पाइए। पौधा को पनपने में उष्णकटिबंधीय जलवायु उपयुक्त होता है या ज़्यादा जाड़ा एवं ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं करता है, इसलिए जाड़ा के शुरुआत में ही यह फल पक के तैयार हो जाता है। तो अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें। प्लांट्स का केयर करना बेहद ही आसान है, इसलिए आप इसे दोमट या काली मिट्टी में लगाइए और सनलाइट छः से सात घंटा दीजिए और छः महीने के अंतराल में इसमें गाय से गोबर, vermi compost एवं npk fertiliser तीनों को मिक्स करके प्लांट्स में दीजिए। फल का आकार बड़ा होगा, प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रो करेगा।
इसमें
इसमें फूल आए तो उस समय आप इसमें पानी की मात्रा नाम मात्र कर कर दीजिए और बरसात के सीजन के बाद आप इसमें पानी महीने में दो या तीन बार दीजिए। इस प्लांट्स में फूल फल जो है उसका फल का आकार बड़ा हो जाएगा।
छोटी
छोटी बात का आप ध्यान रखिए और अपने घाघल एवं
चकोतरा के पौधे में सैकड़ों की संख्या में फल पाइए। यह फल खासकर छठ महापर्व के लिए विशेष महत्व रखता है और बिहार झारखंड में इसके इसका ज़्यादा उत्पादन होता है। इसी तरह केयर टिप्स अपनाइए और अपने इस छोटे से प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फल पाइए। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक अपने सेफ रखिए, अपने प्लांट्स को सेफ रखिए और मेरे बताए हुए केयर टिप्स को अपनाइए, अपने प्लांट्स में ज़्यादा से ज़्यादा फल पाइए। बाय।